नमस्ते इलेवेंथ क्लास। आज की वीडियो में हम हमारी हिंदी पाठ्यपुस्तक अभिव्यक्ति और माध्यम का जो हमारा फ़र्स्ट चैप्टर चल रहा था, जनसंचार के माध्यम, इसके अंतर्गत हम रेडियो के विषय में जानेंगे कि इसका आविष्कार कब हुआ, किसने किया, इसमें भारत की शुरुआत कब हुई और इसका हमारे जीवन में क्या महत्व है, क्या भूमिका निभाता है रेडियो। रेडियो पर जो प्रोग्राम प्रसारित किए जाते हैं, उनकी भाषा शैली, उनकी व्याकरण, इसके विषय में हम आज पूर्ण रूप से कुछ क्वेश्चनों के माध्यम से इसको समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम रेडियो को मोटे रूप में जान लेते हैं। रेडियो का आविष्कार अठारह में जी मार्कोनी ने किया था। किसने किया था? जी मार्कोनी ने अठारह में। उन्होंने वायरलेस के माध्यम से, वायरलेस यानी कि बिना तारों के, ध्वनि और संकेतों को एक जगह से दूसरी जगह भेजने का जो उपकरण बनाया था, उस उपकरण का नाम क्या था? रेडियो। और उसी नाम से इस माध्यम का भी नाम, इस साधन का भी नाम क्या हो गया? रेडियो हो गया। ठीक है, भारत में भी रेडियो की शुरुआत इसी समय मानी जाती है। यहाँ जो विधिवत शुरुआत हुई थी ऑल इंडिया की, वो 1936 में हुई थी। कब हुई थी भारत के अंदर विधिवत ऑल इंडिया की स्थापना? 1936 ईस्वी में। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात रेडियो एक सशक्त जन माध्यम के रूप में विकसित हुआ। साधारण लोगों से जोड़ने का जो काम रेडियो ने किया हमारे भारत के अंदर, वो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद माना जाता है, क्योंकि इससे पहले तो यह अंग्रेज़ों के अंडर काम करता था। ठीक है, रेडियो ने एक धर्मनिरपेक्ष तथा लोकहितकारी जन माध्यम के रूप में देश के नवनिर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जब भारत आज़ाद हुआ तो किन चीज़ों को, जो पिछड़ी हुई चीज़ें थी, किन चीज़ों को छोड़ना है, कौन सी नई चीज़ें अपनानी है कि क्या शिक्षा को जीवन में अपनाना है, धर्म में क्या परिवर्तन करने की ज़रूरत है, औरत पुरुष में क्या समानता असमानता, वो सारी जो चीज़ें थी, रूढ़िवादी विचारधारा कौन सी छोड़नी है, किस संस्कृति को बचाए रखना है, वो सारा का सारा जो सिस्टम है आम जनता तक जिनको जागरूक करने का, शिक्षित करने का जो सशक्त माध्यम था, वो था सिर्फ ही रेडियो। ठीक है, इसने सूचना और शिक्षा के अतिरिक्त देश की सांस्कृतिक एकता को बढ़ावा देने का काम भी किया और साथ साथ में एकता जो अलग अलग धर्म होने के कारण, अलग अलग धर्म जाति के लोग होने के कारण भी संस्कृति, भारतीय संस्कृति से जो एकता को जोड़े रखा, वो था एक रेडियो। ठीक है, वर्तमान में जो आकाशवाणी देश की 24 भाषाओं और 146 बोलियों में कार्यक्रम प्रस्तुत कर रही है। आज के समय में आकाशवाणी पर 24 भाषाओं और 146 बोलियों में लगभग कार्यक्रम प्रस्तुत होते हैं।
और उन्नीस सौ तिरानवे के बाद तो उन्नीस सौ तिरानवे के बाद जो एफ़ एम एफ़ एम की फुल फॉर्म क्या है, ऑप्शन जो के जो क्वेश्चन आते हैं वो इन्हीं बड़े क्वेश्चनों में से आते हैं, बाहर से नहीं आते। अगर ये जो क्वेश्चन अच्छे से हम समझ लेते हैं तो फिर ऑप्शन के जो क्वेश्चन है वो अलग से हमें याद करने की ज़रूरत नहीं होती। तो हम बात कर रहे थे कि एफ़ एम की फुल फॉर्म क्या है, एफ़ फ्रीक्वेंसी, एम का मतलब मॉड्यूलेशन। जो जब ये रेडियो जगत में आया तो एक नई क्रांति आ गई, क्योंकि इसके बाद अनेक निजी कंपनियाँ सामने आ गई। खुद प्राइवेट कंपनियाँ, कोई भी व्यक्ति जिसके पास पैसा है या वो नया व्यवसाय शुरू कर सकता है, उन्होंने अपने चैनल बना लिए रेडियो के अंदर। और आज देश के अंदर नब्बे शहरों के अंदर 350 से अधिक निजी एफएम चैनल प्रसारित हो रहे हैं, जो एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है। यह मोटे रूप में हमने जाना रेडियो के विषय में। अब रेडियो से संबंधित किस प्रकार से क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आ सकते हैं और किस प्रकार से आप उनका उत्तर दोगे, वो हम अच्छे से पढ़ेंगे। रेडियो सभी संचार साधनों में अनूठा क्यों है? क्वेश्चन क्या है कि रेडियो है, जनसंचार के माध्यम है भाई, पत्र पत्रिका है, टीवी है, इंटरनेट है, सिनेमा है, लेकिन जो रेडियो वो अनूठा का मतलब वो अनोखा कैसी है, वो सबसे ही अलग कैसी है? ठीक है, तो इसका क्या कारण है वही बताना है। सबसे पहले सबसे पहले कौन सा कारण है कि सबसे सस्ता माध्यम कौन सा है रेडियो, सरल सुलभ कौन सा है, आसानी से मिल सकता है, कहीं से भी हम खरीद सकते हैं रेडियो को, कोई साधन लेके उसको फिर उसके अंदर रख करके लाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, इतनी कुछ वो जानकारी ना हो ना, अनपढ़ व्यक्ति होता है वो भी, उसको भी पता है कि इतने दाम में यहाँ ये रेडियो मिल जाएगा। हिमालय की ऊँची चोटियों में जहाँ संचार के अन्य साधन फेल हो जाते हैं, वहाँ मनोरंजन और समाचार आदि सुनने के लिए केवल रेडियो ही एकमात्र साधन है। ऊँची ऊँची चोटियाँ हो, नीचे हो, जहाँ जिस चीज़ की नेट की प्रॉब्लम, रेंज की प्रॉब्लम, कुछ भी वो ऐसा नहीं होता रेडियो के अंदर। ठीक है, रेडियो की जो तरंगें हैं वो कहीं पर भी पहुँच जाती है, इसको कहीं भी सुना जा सकता है। मनोरंजन करने का जो कोई भी साधन वहाँ नहीं पहुँचे जा सकते, दुर्गम स्थानों पर वहाँ रेडियो हम सुन सकते हैं, मनोरंजन कर सकते हैं। दूसरी बड़ी विशेषता इसकी, इसलिए ये अनूठा है। आगे क्या है, विश्व की भांति भारतवर्ष में रेडियो का प्रचार प्रसार अन्य संचार साधनों की अपेक्षा अधिक विस्तृत और व्यापक है। सबसे ज़्यादा रेडियो पाया जाता है हर क्षेत्र में, पूरी दुनिया में शायद एक इंच ज़मीन भी ऐसी नहीं जहाँ रेडियो तरंगों का विस्तार नहीं है। सब जगह रेडियो तरंगों का विस्तार हो चुका है। उपग्रह प्रसार, प्रसारण आरंभ होने के बाद तो दुनिया के प्रत्येक क्षेत्र में रेडियो सुना जा सकता है। संचार के अन्य साधन रेडियो की अपेक्षा कम व्यापक और सुलभ हैं। ये हमने चर्चा कर ली पहले ही। भारतवर्ष की अट्ठानवे प्रतिशत आबादी रेडियो से जुड़ी हुई है। कितनी? अट्ठानवे प्रतिशत, मतलब लगभग पूरी आबादी है भारत की वो रेडियो से जुड़ी हुई है। शायद यही कारण है कि रेडियो अन्य सभी संचार साधनों में अनूठा है। सबसे आसानी से मिलने वाला, सबसे कम रेट में मिलता है, कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती रेंज की, नेट की, कुछ भी। तो ये सबसे अनोखा जो है वो रेडियो है, ठीक है। आगे है, भारतवर्ष में रेडियो की पृष्ठभूमि स्पष्ट करें। पृष्ठभूमि का मतलब क्या है कि भारत में रेडियो की शुरुआत कब हुई, कहाँ कहाँ तक फैला हुआ है, किस प्रकार से फैला हुआ है, और अब जो रेडियो है वो किस प्रकार से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ये सब कुछ बताना है पृष्ठभूमि के अंदर, ठीक है। विशेषता नहीं बतानी इसके अंदर, ये बात आपको ध्यान रखनी है, क्वेश्चन को अच्छे से समझना है। भारत में रेडियो का आगमन कब हुआ था? 1920 के लगभग माना गया है, ठीक है। आज से सतासी वर्ष पहले, आज से आज ये क्वेश्चन लिखा हुआ पहले का है तो आप मान सकते हो कि पिचानवे वर्ष पहले, आज से पिचानवे वर्ष पहले सरकार ने रेडियो के प्रचार एवं प्रसार में खूब भूमिका निभाई। सरकार ने पिचानवे वर्ष पहले ब्रिटिश सरकार ने रेडियो के प्रचार एवं प्रसार में खूब भूमिका निभाई थी, ठीक है। क्योंकि रेडियो आम जनता के साथ आसानी से जुड़ता है, इसलिए ब्रिटिश सरकार ने रेडियो पर अपना नियंत्रण रखने का फैसला किया कि भाई रेडियो तो सस्ता है, सभी खरीद लेंगे, सभी आपस में इनको सब जानकारी हो जाएगी। इसलिए ब्रिटिश सरकार ने रेडियो निजी कंपनियों को नहीं दिया, आम लोगों तक इन चीज़ों को वो उन्होंने ही अपने अंडर ही रखी ये सारी चीज़ें। रेडियो का नियंत्रण है वो अपने अधीन रखा ब्रिटिश सरकार ने अपने लाभ के लिए, ठीक है। स्वतंत्रता प्राप्ति तक तो आज़ादी के कई दशकों तक रेडियो सरकार के नियंत्रण में ही फला फूला और आज़ाद होने के बाद भी सरकार के नियंत्रण में ही रहा था रेडियो। हाल ही के कुछ वर्षों में रेडियो ने अन्य संचार साधनों की भांति खूब उन्नति की है। अब रेडियो प्रसारण पर निजी क्षेत्र का दबदबा है। हर क्षेत्र, हर अपना चैनल निजी लोग कोई भी अपना चैनल बना सकता है, ठीक है। अब रेडियो केवल सरकार की मर्जी पर निर्भर नहीं करता। आधुनिक परिवेश रेडियो प्रसारण 24 घंटे निरंतर होता रहता है। इस बात का तो बताने की हमें ज़रूरत नहीं है। आज रेडियो में आम जनता की रुचि फिर से बढ़ी है, बीच बीच में कम हो गई थी जब जैसे ही टीवी आ गया, मोबाइल आ गया, लेकिन आज रेडियो की मतलब और अधिक प्रसार हो रहा है। क्यों? क्योंकि जैसा कि आपने सुना गाड़ियों के अंदर भी जहाँ रेंज की प्रॉब्लम हो जाती है, रेडियो हम चालू कर देते हैं। चाहे मोबाइल है उसके अंदर भी हम रेडियो चालू कर देते हैं। लेकिन रेडियो मतलब रेडियो का सिस्टम है, जो रेडियो का प्रभाव वो आज तक कम हुआ नहीं है। आज रेडियो के चैनल क्या है, सक्रियता से सक्रियता से काम कर रही हैं, बहुत अच्छे तरीके से वो अपना प्रॉपर ढंग से काम कर रहे हैं, ठीक है। आगे है क्वेश्चन हमारा, भारतवर्ष में रेडियो की पृष्ठभूमि स्पष्ट करें। ये तो हमने पढ़ लिया, आगे वाला आप देखें। रेडियो की कौन कौन सी विशेषताएँ हैं स्पष्ट करना है। जैसे कि अनोखा वाली पढ़ी थी हमने, लगभग वही है, थोड़ा सा अलग हट करके उत्तर देना है कि रेडियो की विशेषताएँ कौन कौन सी है। तो आप सकते हैं सर्वव्यापक है, सब जगह है, सुलभता है, आसानी से लिया जा सकता है, अशिक्षा की दीवार को तोड़ता है कि अनपढ़ व्यक्ति भी उसको समझ सकता है, सुन सकता है, ठीक है। अब मान लो समाचार पत्र है, उसको तो अब कौन पढ़ेगा जो पढ़ा लिखा है, लेकिन रेडियो क्या है, वो तो अनपढ़ व्यक्ति भी सूचनाएँ सारी सुन सकता है, ठीक है। मनोरंजन का सबसे बड़ा साधन कौन सा है? रेडियो। यह सुविधा समाचार पत्रों में नहीं है, अनपढ़ व्यक्ति वाली बात है। रेडियो तरंगे सूर्य और चंद्रमा की भांति अमीर गरीब का फर्क नहीं करती, मतलब अमीर आदमी है तो रेडियो तो वो तो खरीद सकता ही सकता है, लेकिन गरीब व्यक्ति भी खरीद सकता है। तीसरी विशेषता क्या है? सब जगह है एक तो, दूसरी कौन सी है? आसानी से मिल सकता है। तीसरी कौन सी है, कौन सी है कि इसके अंदर पढ़े लिखे और अनपढ़ में कोई भेदभाव नहीं है, कोई भी इसको आराम से समझ सकता है। जैसे अनपढ़ व्यक्ति समझता है ऐसे ही पढ़ा लिखा इसको सुन सकता है, ठीक है। और गरीब हो चाहे अमीर हो, दोनों के लिए बराबर का काम करता है रेडियो, ठीक है। बहुत सारी विशेषताएँ हैं, ठीक है। रेडियो की एक और विशेषता क्या है? सस्ता संचार होने के कारण शहरों, कस्बों, गाँव से लेकर दूर दराज की छोटी बड़ी सभी बस्तियों के अंदर है, बंधन मुक्त है, लोग अपना काम करते हुए रेडियो भी सुन सकते हैं। एक विशेषता और क्या है इसकी कि कोई व्यक्ति को समय ही नहीं है मनोरंजन करने का, समाचार सुनने का, इतना अधिक काम है उसके जीवन में, वो भी रेडियो सुन सकता है, काम करते करते साथ में चालू करके वो सुन सकता है, ठीक है। तो ये इतने सारे कारण आप लिख सकते हो, ठीक है। आगे है दसवां, रेडियो भारतीय संस्कृति पर किस प्रकार आधारित है? भारतीय संस्कृति क्या है? मनोरंजन करने की सूचना किस प्रकार से भारतीय संस्कृति की रही है पहले की। तो आज टीवी के अंदर कुछ और है, मान लो सिनेमा के अंदर कुछ और है, लेकिन जो रेडियो के अंदर आज भी मनोरंजन करने का और सूचना देने का जो सिस्टम है ना, वो बिल्कुल भारतीय संस्कृति जैसा है लगभग।
रेडियो की लोकप्रियता का सबसे बड़ा कारण भारत की हज़ारों वर्ष पुरानी परंपरा का हिस्सा होना। रेडियो भारत का सबसे पुराना और उपयुक्त संचार है और भारतीय संस्कृति भी सबसे पुरानी है, एक समान तो, तो ये हो गई भाई हमारी, ठीक है। और रेडियो हमारी परंपरा और संस्कृति का एक हिस्सा है। भारतीय संस्कृति और उसकी सामाजिक संरचना बोले हुए शब्दों पर आधारित है। ये बात आप ध्यान से सुन लेना कि रेडियो और भारतीय संस्कृति में समानता क्या है, किस प्रकार से वो जुड़ा हुआ है, ठीक है। भारत श्रुति, आवृत्ति और स्मृति का देश है। श्रुति होता है सुनना या सुनाना, आवृत्ति होता है दोहराना और स्मृति होता है याद रखना। भारतीय संस्कृति है भाई ये कौन सी? श्रुति, आवृत्ति और स्मृति। पहले लोग क्या करते हैं? सुनाते हैं या सुनते हैं, फिर याद रखते हैं, उस चीज़ को दोहराते हैं, ठीक है, फिर अपने जीवन में उसको उतारते हैं। कोई भी बात आराम से बड़े बुजुर्गों की भारतीय लोग सुनते हैं, ठीक है, फिर उस बात को हमेशा याद रखते हैं, फिर उसी को जीवन में उतारते हैं। ये है भाई भारतीय संस्कृति और ये ही रेडियो काम करता है अपने, ठीक है। रेडियो ठीक प्रकार से काम करता है, यानी कि चीज़ों को सुनाता है, दोहराता है और याद रखना रेडियो वाला काम भी। रेडियो एक दूसरी और संस्कृति क्या है समान इसकी, दो हो गई हमारी। एक तो क्या थी कि सबसे पुरानी संस्कृति है भारत की और भारत संचार का साधन भी रेडियो है, सबसे पुराना माना जाता है। दूसरी क्या हो गई, श्रुति आवृत्ति स्मृति वाली। और तीसरी क्या हो गई, रेडियो एक तरह से गांव की अलाव संस्कृति है। भारतीय अलाव संस्कृति क्या है, आग जला करके चारों ओर बैठ करके मनोरंजन करना, और रेडियो भी उसी प्रकार से ही माना गया है कि एक व्यक्ति बाहर बैठ करके उसके रेडियो के बाहर ये अपना मनोरंजन है वो साझा कर सकता है। रेडियो के साथ गाना गुनगुनाना, मनोरंजन करना, इस प्रकार से कि उसके साथ साथ हम गाना गा सकते हैं, एक्टिंग कर सकते हैं, ठीक है। और आज रेडियो टेक्नोलॉजी के माध्यम से इस संस्कृति को दूर दूर तक हम फैला रहे हैं, ये बड़ी बात है भैया, क्योंकि रेडियो भारतीय संस्कृति से जैसा है तो रेडियो फैल रहा है ना, उसी प्रकार से भारतीय संस्कृति भी चारों ओर हमारी फैल रही है। वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत ही मनोरंजक क्वेश्चन था हमारा। रेडियो व्याकरण से आप क्या समझते हैं, वर्णन करें। रेडियो व्याकरण से आप क्या समझते हैं, वर्णन करें। व्याकरण कैसी होती है उसकी, मतलब किसी चीज़ की व्याकरण होती है, टीवी है चाहे समाचार पत्र है, कहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह लगेगा, कहाँ विराम दिया जाएगा, पहले क्या लिखा जाएगा, जैसे बाद में क्या लिखा जाएगा। इसी प्रकार से रेडियो के अंदर भी अपनी एक व्याकरण होती है। हालांकि लिखित रूप में वहाँ कुछ नहीं होता, देखने को कुछ नहीं होता, लेकिन जब वो बोलते हैं, चाहे नाटक हो रेडियो के अंदर, चाहे रेडियो के अंदर खबर हो, चाहे कुछ भी हो, वो किस प्रकार से प्रस्तुत करते हैं, उनकी एक अलग व्याकरण होती है रेडियो की, और वो कैसी होती है वो हम पढ़ेंगे। प्रत्येक भाषा का एक निश्चित व्याकरण होता है, ठीक उसी तरह जनसंचार के माध्यमों का भी अपना एक व्याकरण होता है।
अंतर अंतर केवल इतना है कि भाषा का व्याकरण लिखित होता है और रेडियो का व्याकरण लिखित नहीं होता। प्रत्येक रेडियो प्रसारक व्याकरण संबंधी जानकारियाँ और पूर्ववर्ती लोगों को देखकर या सुनकर प्राप्त करता है। प्रत्येक रेडियो प्रसारक मतलब रेडियो पर जो प्रसारण करने वाले नए जो लोग जुड़ते हैं, नए प्रसारक आते हैं ना, वो पीछे वाले रेडियो प्रसारक किस प्रकार से जानकारियाँ देते हैं, किस प्रकार से भाषा शैली उनकी होती है, उसी प्रकार से उन्हीं से वो सीखते हैं। समाचार पत्रों में लिखित भाषा का व्याकरण लागू किया जाता है। समाचारों का व्याकरण भाषा के व्याकरण से अलग होता है। उसमें समय अनुसार, सुविधा अनुसार परिवर्तन भी किया जा सकता है। पत्रकारिता में छह ककार होते हैं। पत्रकारिता चाहे रेडियो की हो, चाहे हो समाचार पत्र की, ठीक है, उसके अंदर छह ककार हमारे होने चाहिए। चाहे टीवी पे हम खबर दे रहे हैं, छह हमारे ककार होने चाहिए। वो ककार कौन सी हैं? क्या, कैसे, कब, क्यों, कहाँ, कौन, ठीक है। मतलब कोई भी हम समाचार सुना रहे हैं, कोई भी बात बता रहे हैं, तो ये चीज़ें होनी चाहिए कि क्या घटित हो गया और वो घटित हुआ तो कैसे हुआ और किस समय हुआ, क्यों घटित हुआ, कारण क्या है और हुआ कहाँ है और कौन उसके अंदर सम्मिलित है। ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, तब जा कर के जो सुनने वाले होते हैं, जो सूचना होती है वो पूर्ण होती है और सुनने वाले की जो जिज्ञासा वो शांत हो जाती है। मान लो हमने सारी घटना बता दी और ये नहीं बताया कि वो घटना कहाँ से थी, तो मन में उसका डाउट रह गया, भाई हाँ हाँ ये कहाँ हो गया, और हमने नहीं बताया कि ये किसने इस वार्ता को किसने अंजाम दिया, तो हमारे मन में फिर डाउट रह जाएगा कि हाँ हाँ भाई ये काम किसने कर दिया। मतलब आगे वाले की सूचना पूर्ण हो जाए, उसकी जिज्ञासा शांत हो जाए कि हाँ ये ये घटना हुई, इसमें ये सम्मिलित थे और ये ऐसा हुआ और ये नहीं होना चाहिए था। ये सब मतलब जिज्ञासा पाठकों की, दर्शकों की, श्रोताओं की शांत होती है। तो ये छह ककार होते हैं पत्रकारिता के, ठीक है। आगे है रेडियो के अंदर व्याकरण पढ़ रहे हैं हम कि रेडियो व्याकरण में अर्ध विराम, पूर्ण विराम, प्रश्नवाचक, विस्मयादिबोधक चिन्ह तथा उद्धरण चिन्ह भी होते हैं। दिखाई नहीं देते प्रश्नवाचक चिन्ह, ठीक है, लेकिन होते हैं। लेकिन वाचक कला पे, बोलने पे ही कि आप कहाँ जा रहे हो ना, तो वो बोलेंगे दबाव के साथ ना तभी कि आप कहाँ जा रहे हो। तो इस तरह से जो प्रश्नवाचक चिन्ह है वो वाचक पर निर्भर करता है, वाचक कला पर निर्भर करता है, ठीक है। आश्चर्यजनक, आप कहाँ जा रहे हो, इस तरह से वो बोलेंगे, मतलब आश्चर्य, हैरानी वाली बात करेंगे। तो इस प्रकार से मैं आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि किस प्रकार से रेडियो के अंदर जो व्याकरण का ध्यान रखा जाता है, इन चिन्हों का किस प्रकार से ध्यान रखा जाता है, ठीक है। आवाज़ में उतार चढ़ाव, जैसे मैंने आपको ये करके बताया, उस प्रकार से वो ध्यान रखते हैं और नियमित अभ्यास भी उनको करना पड़ता है, ठीक है। कोई भी चीज़ है हम अभ्यास के बिना तो कर ही नहीं सकते।
आगे एक क्वेश्चन और भी है शायद में, एक ही क्वेश्चन और रहता है, हम कर लेते हैं। रेडियो और रेडियो पत्रकारिता का भविष्य किस प्रकार उज्जवल है, स्पष्ट करें। क्वेश्चन क्या है कि रेडियो तो अब मान लो वर्तमान समय में तो इसकी बहुत डिमांड है, बहुत प्रभाव है लोगों पर, बड़ा विस्तार है, व्यापक है। क्या भविष्य में भी रेडियो इसी प्रकार से रहेगा? और रेडियो पत्रकारिता मतलब रेडियो के ऊपर जो समाचार दिए जाते हैं, क्या वो इसी प्रकार से ही दिए जाते रहेंगे? इस, ये जो रेडियो पत्रकारिता है वो सही ढंग से इसी तरह से लोग उस, उसको सुनते रहेंगे क्या? इसका जो भविष्य है वो सुरक्षित है क्या? अच्छा उज्जवल का मतलब ऐसा जिस प्रकार से अब चल रहा वैसा ही है क्या? तो क्वेश्चन से ही हम आंसर तो समझ ही गए हैं, फिर भी पढ़ लेते हैं, अपने हिसाब से भी पढ़ेंगे और जो आपके ये यहाँ लिखा हुआ है पुस्तक में वो भी पढ़ लेते हैं। सूचना और प्रौद्योगिकी के आधुनिक युग में रेडियो और रेडियो पत्रकारिता का भविष्य एकदम सुरक्षित एवं उज्जवल है। कारण और सब कुछ बात यहाँ एक लाइन के अंदर हमारी आ गई है। सूचना और प्रौद्योगिकी अगर रहेगी ना तो रेडियो सुरक्षित रहेगा, बात ये है। सूचना का मतलब है हर व्यक्ति सूचना तो सुनना चाहेगा ही, खबर तो वो रखेगा ही, तो रेडियो खबर देता रहेगा। दूसरा क्या, उद्योग प्रौद्योगिकी मतलब औद्योगिकरण, क्या कारखाने हैं, फैक्ट्रियां हैं, ये तो अधिक मात्रा में बढ़ रही हैं ना, तो यहाँ काम करने वालों की संख्या भी अधिक हो रही है और काम करने वाले व्यक्ति समाचार और सूचना किस प्रकार से सुनेंगे काम करते हुए भी, तो ये सुविधा कौन सा संचार देता है? ये सुविधा देता है रेडियो। तो रेडियो का भविष्य है, कहने का मतलब क्या है हमारा, उज्जवल है, ये सुरक्षित है। आज प्रसारण की नीति के फलस्वरूप निजी क्षेत्र में रेडियो पत्रकारिता की भागीदारी बढ़ी है। निजी क्षेत्र की भागीदारियों के कारण रेडियो रेडियो पत्रकारिता अधिक सुरक्षित एवं व्यापक हो गई है। निजी अलग अलग निजी कंपनियों ने अपने निजी चैनल बना लिए हैं, तो वो अपने चैनलों को बढ़ावा तो देंगे ही देंगे, तो यानी कि रेडियो सुरक्षित रहेगा। निजी क्षेत्र रेडियो केवल निम्न एवं मध्यम वर्ग अथवा दूर दराज तक ही सीमित नहीं रहेगा, बल्कि महानगरीय जीवन में रेडियो और रेडियो पत्रकारिता की उपस्थिति निरंतर रहेगी। ये नहीं है कि छोटे लोग ही रेडियो सुनेंगे, कह रहे हैं कि उच्च वर्ग में भी रेडियो का महत्व लोगों तक रहेगा। ठीक है। गत पाँच वर्षों में रेडियो क्षेत्र में हलचल मच गई है। प्रतिदिन नए नए रेडियो चैनल शुरू हो रहे हैं। सरकार भी नए चैनलों को प्रति प्रतिहित करने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। मतलब नए नए चैनल बनाए जा रहे हैं, सरकार भी उनका साथ दे रही है। गृहिणियाँ अब रेडियो से लगातार जुड़ रही है। रसोई में काम करते करते रेडियो सुनना उनकी दिनचर्या में सम्मिलित हो गया है। मोबाइल भी और रेडियो भी दोनों से ही ये गृहिणियाँ घर में काम करने वाली जो औरतें होती है वो इनके कार्यक्रम से जुड़ती है।
आधुनिक युग में सामुदायिक रेडियो की परिकल्पना की जा रही है। मतलब हर समुदाय का अलग अलग चैनल होगा अलग अलग उनकी संस्कृति और अलग अलग उनकी सूचना होगी। कल्पना कर रहे हैं, योजना बनाई जा रही है। यह परिकल्पना जब साकार होगी तो शैक्षिक संस्थानों के अल, अपने अलग अलग रेडियो केंद्र होंगे। मतलब जो शिक्षा संस्थान है वो अपने अलग अलग रेडियो चैनल भी बना सके कि ताकि वो अपनी शिक्षा है वो किस प्रकार से दे रही हैं। ये बड़ी बात हो जाएगी अगर ऐसा हो जाएगा तो। बहुत सुविधा होगी सब लोगों को और शिक्षा में विकास भी होगा। जब इतने सारे रेडियो केंद्र होंगे तो ज़ाहिर है कि इतनी बड़ी संख्या में प्रशिक्षित रेडियो कर्मियों की आवश्यकता भी होगी। भाई इतने सारे चैनल हैं तो काम करने वाले लोगों की आवश्यकता भी होगी। समाचारों का प्रसारण निजी क्षेत्र के लिए क्रांति से कम नहीं होगा फिर तो। ठीक है, आगे क्या है? संपादकों, समाचार वाचकों की एक लंबी चौड़ी फौज की ज़रूरत बहुत सारे लोगों, लोग चाहिए उसके अंदर फिर तो। संपादक चाहिए रेडियो के अंदर, समाचार बोलने वाले चाहिए, बहुत लोगों की ज़रूरत होगी। उस समय रेडियो एक बड़ी चुनौती और व्यापक संभावनाओं वाला संचार साधन होगा। चुनौती होगी इतने सारे लोगों को जोड़ना नई चीज़ अगर आ जाती है तो फिर। युवा वर्ग इन चुनौतियों को उठाने और संभावनाओं को तलाशने में निरंतर सक्रिय है, क्योंकि युवा वर्ग है वो बेरोज़गार है। वो हर संघर्ष को, हर चुनौती को मतलब हरा सकता है, वो उसके लिए तैयार है आगे ही पहले ही। तो वो पूर्ण रूप से तैयार हो जाएगा इनमें काम करने के लिए। सरकार निरंतर नए नए कोर्स शुरू कर रही है। वस्तुतः रेडियो आपका अच्छा मित्र साबित होगा। मतलब नए नए कोर्स शुरू कर रही है, हो सकता है रेडियो जो ये सिस्टम है इसमें भी नया कोर्स शुरू हो और ये बेरोज़गारी को दूर करने का काम भी करेगा, तो फिर रेडियो जो है वो सुरक्षित हमारा रहेगा। ठीक है। वर्तमान में क्या है, रेडियो है वो एक मित्र हमारा अच्छा बन सकता है, इसीलिए इससे दोस्ती करें और भविष्य में 24 घंटे चलने वाले इस चमत्कारी डिब्बे रेडियो को सुरक्षित रखें। फलस्वरूप रेडियो अन्य संचारी साधनों की अपेक्षा अधिक सुरक्षित सफल लग रहा है और निश्चित रूप से रेडियो रेडियो पत्रकारिता का भविष्य उज्जवल हम कह सकते हैं कि हो, होगा। ठीक है, आशा है कि आपको अच्छे से ये क्वेश्चन है वो रेडियो से संबंधित जितनी भी डाउट हैं आपके सारे के सारे शायद में कवर हो चुके हैं। धन्यवाद।